तो आज मैं mi TV की बहुत ही बढ़िया कलर सेटिंग्स दिखाने वाला हूँ, किस तरह से आप mi TV की सेटिंग्स सेट कर सकते हैं ताकि आपको बेटर एक्सपीरियंस मिल पाए और काफ़ी अच्छी ब्राइटनेस मिलेगी, काफ़ी अच्छे कलर्स मिलेंगे और इन शॉर्ट आपको अगर मूवी देखते हैं या फिर टीवी देखते हैं तो आपको काफ़ी अच्छी क्लैरिटी मिलेगी। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं वो सेटिंग्स तो इस वीडियो के एंड तक देखते रहिए। तो मेरा नाम है कुलभूषण और आप देख रहे हैं kk World. तो यहाँ पर मैं यूज़ करने वाला हूँ Mi TV 4A Pro 43 inch का। तो मतलब ये प्रो सीरीज में ये सेटिंग्स चलने वाली है। आपके पास कोई सा भी Mi TV हो लेकिन उसमें स्टॉक एंड्रॉयड होना चाहिए, मतलब वो प्रो सीरीज का हो या फिर आपके पास कोई भी पुराना Mi TV है तो उसमें लेटेस्ट एंड्रॉयड वर्जन 8.1 वाला अपडेट आ चुका हो। तो अगर आपको टीवी में लग रहा है कि आपकी ब्राइटनेस कम है या फिर ब्राइटनेस से रिलेटेड कोई भी इशू है तो वो भी इस वीडियो में सॉल्व हो जाएगी। तो इसमें ये सेटिंग सेट करने के बाद आपकी ब्राइटनेस प्रॉब्लम भी सॉल्व होने वाली है। ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते, मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट कर रहा हूँ, सीधे मैं अपने टीवी स्क्रीन पर लेके चलता हूँ। तो सबसे पहले हम चलेंगे सेटिंग्स में। तो सेटिंग्स में जाने के बाद आपको जाना होगा पिक्चर्स में। पिक्चर्स में जाने के बाद सबसे पहले डायनेमिक बैकलाइट को ऑफ करना होगा। ये पहले से ऑन रहेगी तो इसको आपको ऑफ कर देना होगा। फिर बैकलाइट जो है उसे आपको डिक्रीज करके 50 पर कर देना होगा। वैसे आप 60 या फिर 70 तक रख सकते हैं, 50 या 70 के बीच में रखेंगे तो बेटर रहेगा और सबसे बेस्ट रहेगा 50। तो मैंने इसको 50 पे सेट कर रखा है। और उसके बाद हमें जाना होगा DNR में। तो DNR में इसको हाई करना होगा। तो ये डिजिटल नॉइस रिडक्शन है, तो अगर आप इसको हाई कर देंगे तो आपको काफ़ी अच्छी क्वालिटी मिलेगी। कलर टेम्परेचर ये पहले से स्टैंडर्ड पर रहेगा। तो मेरा Mi TV 4A Pro 43 inch है, तो इसमें थोड़ी वार्मनेस जो है वो ज़्यादा है। मेरे पास Mi TV 4C Pro भी है लेकिन उसमें कूलनेस जो है वो ज़्यादा है, तो इसलिए मैं इसको कूल कर रहा हूँ। तो कूल पर ज़्यादा अच्छा लग रहा है, तो आप इसको स्टैंडर्ड या फिर कूल पर भी सेट कर सकते हैं। इसके बाद जाना होगा कस्टम सेटिंग्स में। कस्टम सेटिंग्स में ब्राइटनेस जो है वो डिक्रीज करके 45 कर दीजिए और कंट्रास्ट जो है उसे इंक्रीज करके 60 कर दीजिए। और इसके बाद सैचुरेशन जो है उसे डिक्रीज करके 62 या फिर 65 या फिर 60 रख सकते हैं। तो 60 और 65 के बीच में बेटर रहेगा, तो मैं इसको बीच में 63 रख देता हूँ। शार्पनेस और ही को 50 पे रहने देना, इसको चेंज नहीं करना है। इसके अलावा आप थोड़ा बहुत अपने अकॉर्डिंग इसको चेंज कर सकते हैं। तो अब इसके बाद हम चेक करते हैं वीडियो क्वालिटी को। तो आप देख सकते हैं ब्लैक्स जो है वो प्योरली ब्लैक्स दिख रहा है, डीप ब्लैक है और इसमें ब्राइटनेस भी अच्छी है, कंट्रास्ट कलर वगैरह बिल्कुल परफेक्ट है और ये बिल्कुल नेचुरल लग रहा है। और इसके जो ब्लैक है वो डीप ब्लैक है, इसलिए मैंने बैकलाइट 50 रखवाई है। तो 50 से अगर आप ज़्यादा रखेंगे तो बैकलाइट जो है वो उसकी ब्राइटनेस बढ़ जाएगी और ब्लैक्स जो है वो इतने ब्लैक्स नहीं दिख पाएंगे।
अब ये जो सेटिंग्स करी है ये आपके सोर्स पर एक्टिवेट नहीं होगी। जो भी आपने HDMI input लगा रखा है या फिर AV input लगा रखा है उस पर सेट नहीं होगी, तो इसके लिए आपको अलग से सेट करना होगा। तो मैं जैसे कि अपने HDMI 1 पर जाता हूँ, उस पर मेरा सेटअप बॉक्स लगा हुआ है, तो इसके लिए अलग से सेटिंग करनी पड़ेगी। बस आपको ओके बटन दबाना होगा, जाना होगा सेटिंग्स में, डिवाइस सेटिंग्स में, फिर जाना होगा पिक्चर्स में। पिक्चर्स में जाने के बाद आपको सब कुछ वही कर देना होगा, डायनेमिक बैकलाइट को ऑफ कर देना होगा और बैकलाइट को 50 कर देना होगा, और HDMI colour range mode जो है उसको ऑटो पे कर देना, या फिर आप इसको लिमिट पर सेट कर सकते हैं। तो अगर आपको लिमिट और ऑटो में फ़र्क नहीं दिख रहा है तो आप ऑटो पे भी रहने दे सकते हैं, लेकिन आप मेरी बात मानो तो इसे लिमिट पर सेट कर देना। और DNR इसको भी हाई कर देना होगा। और एस्पेक्ट रेशो जो है वो अगर आपका नॉन HD है, आपने HD channels नहीं चला रखा है तो इसको जूम कर देना या फिर आप स्मार्ट स्ट्रेच कर देना। तो मेरे HD channels चल रहा है तो मैंने इसको फुल स्ट्रेच पर कर दिया है। कलर मोड कूल या फिर स्टैंडर्ड रख लीजिए और फिर कस्टम सेटिंग्स में जाकर वही सेटिंग्स सेट कर देना जो मैंने बताई है। ब्राइटनेस 45, कंट्रास्ट 60 और सैचुरेशन 60 से 65 के बीच में, और शार्पनेस और ह्यू को टच नहीं करना है। तो ये सेटिंग्स सेट करने के बाद आपके HDMI port पर जो बेस्ट सेटिंग्स है वो भी एक्टिवेट हो जाएगी। तो यहाँ पर भी ब्लैक जो है वो डीप ब्लैक है और इसकी ब्राइटनेस, कंट्रास्ट वगैरह बिल्कुल सब कुछ सेम है और ये काफ़ी नेचुरल भी है। तो इसके अलावा आप अपने अकॉर्डिंग भी इसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो जैसे कि आपने देख लिया होगा, ये मैंने बेस्ट सेटिंग्स जो बताई है उसके बाद आपके टीवी में काफ़ी डिफरेंस आ गया होगा। तो पहले आप कंपेयर करके देखना और सेटिंग्स के बाद कोई वीडियो सैंपल चलाकर देखना, आपको काफ़ी डिफरेंस दिखेगा। तो आगे भी मैं बेस्ट साउंड सेटिंग्स दिखाने वाला हूँ और भी हिडन फीचर्स दिखाने वाला हूँ। और इससे पहले मैंने टिप्स एंड ट्रिक्स वाली वीडियो बनाई है, वो नहीं देखी तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और वीडियो के एंड स्क्रीन में मिल जाएगी, आप वहां से जाकर इसको देख सकते हैं। तो आगे बहुत सारी वीडियोस आने वाले हैं mi TV से रिलेटेड। तो बस इस वीडियो में यही था। वीडियो पसंद आई इसे लाइक कर दो, अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर कर दो। कोई प्रॉब्लम या फिर सजेशन हो तो नीचे कमेंट कर दो। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस लाता रहता हूँ।